महर्षि पतंजलि का परिचय, तो परिचय भी है और चरित्र चित्रण भी है, ये दोनों तरीके से लिखा जाता है। तो व्याकरण शास्त्र के इतिहास में नई उपलब्धियों की स्पष्टता एवं नए उपादानों के जन्मदाता पतंजलि एक ऐसे बहु मेधावी व्याकरण हुए जिनके कारण ब्रह्मा से लेकर पाणिनि तक को अतिदीर्घ व्याकरण परंपरा अनेक विचार वीथियों में फैलकर अपनी चरमोन्नत अवस्था में पहुंची। पाणिनि और पतंजलि के बीच अनेक व्याकरण आए और कात्यायन, कात्यायन को छोड़कर अपनी कर्तव्य निर्वाह का साधारण दायित्व पूरा करते चले गए। किंतु पाणिनि की महान धरोहर को, उनकी भारी विरासत को पूरी सफलता के साथ पूरा करके बढ़ाने का दुष्कर कार्य किया अकेले पतंजलि। व्याकरण महाभाष्य के लेकर पतंजलि ने अपने लिए गोनर्दीय और गुण का पुत्र का प्रयोग किया। इससे ज्ञात होता है कि गोनर्द कुछ विद्वानों ने उन्हें कश्मीरी कहा। इन्होंने योग सूत्र की रचना भी की। कुछ प्राचीन विद्वानों ने इन्हें आयुर्वेदिक के ग्रंथ का ग्रंथ चरक संहिता का संस्कर्ता भी माना। इस संदर्भ में एक प्राचीन पद है, योगेन चितस्य पदेन वाचाम मलम शरीरस्य चावैद्यकेन योपाकरोतम परिवारम मुनीनाम पतंजलि प्रांजलि रांतोस्मि। यानी एक कृतकर्ता प्रमाणों से पुष्टि होती है। पतंजलि का समय 200 ईसा ईसा पूर्व से 150 ईसा पूर्व मान्य है। इसमें सभी विद्वान एकमत हैं। पतंजलि के काल निर्णय का सबसे पुष्टि प्रमाण पुष्यमित्र यानी शुंग नरेश के द्वारा संचालित अश्वमेघ यज्ञ है, जिसका उल्लेख पुराणों में मिलता है और पतंजलि की को निर्दिष्ट करते हैं। पुष्यमित्र यज्ञ थे। अनेक पुरोहितों में पतंजलि भी थे। इतिहासकारों के अनुसार अंतिम मौर्य नरेश को मारकर उनके सेनापति पुष्यमित्र ने 150 ईसा पूर्व में मगध का राज आत्मसात किया था। यही काल महाभाष्य की रचना का है। उस समय कुछ दिन पूर्व किसी यवन आक्रांता ने साकी तथा मध्यमका नगरों पर घेरा डाला था, जिसका उल्लेख पतंजलि ने किया। अरुणवद यवनो मध्यम में काम अरुण यवना। पतंजलि के योगदान क्या रहा है? तो ये पतंजलि ने पाणिनि को महत्वपूर्ण सूत्रों तथा उन पर कात्यायन की वृत्ति को की समीक्षा महाभाष्य में की। समीक्षा के क्रम में उन्होंने इतिहास, धर्म, समाज, राजनीति, लोक प्रथा आदि अनेक विषयों पर प्रकाश डाला। सूत्रों के अनुसरण करने वाले पदों से सूत्रार्थ का विवरण देते हुए जब कोई अपने पदों का भी व्याख्यान करता है तो उसे भाष्य कहते हैं। यद्यपि संस्कृत शास्त्रों में कई भाष्य हैं, साबर भाष्य, शंकर भाष्य, सायण भाष्य आदि, किंतु महाभाष्य कहलाने का गौरव पतंजलि भाष्य को ही मिला है। इसकी महत्ता का परिचायक है। पतंजलि का महाभाष्य सभी लौकिक युक्तियों तथा परिभाषाओं का संकेत से युक्त है। व्याख्याकार पुंडराज ने भी महाभाष्य को प्रशस्ति में कहा है कि इनमें अनेक प्रकार के सिद्धांत हैं और विदावाद है और दर्शनों की लोकोक्ति। इसके अतिरिक्त पतंजलि ने यास की विधि को विकसित किया। इस शब्द और अर्थ का स्वरूप, व्याकरण प्रयोजन, शब्द अनुशासन की प्रक्रिया, शब्द संबंध, व्याकरण का स्वरूप तथा महेश्वर सूत्रों का वर्णोपदेश का महत्व आदि। आवश्यक विषयों को गंभीर विवेचन सरल शैली में किया है। महाभाष्य में व्याकरण शब्द पक्ष में अर्थ पक्ष दोनों विवेचित है। पतंजलि के समक्ष एक ही विषय के अनेक सिद्धांत थे, फलतः उन्होंने उदारता दिखाते हुए सभी को यथास्थल स्वीकारा। कई सिद्धांत को उद्घाटन करते हुए कुछ को अस्वीकार कर दिया, कुछ को स्वीकार कर लिया। इन्होंने महाभाष्य में पूर्व पक्ष और उत्तर पक्ष में दोनों विचारों को सम्यक विधि से प्रस्तुत किया। उन्होंने महाभाष्य में लोक प्रचलित भाषा तथा विभाषाओं का भी यथोचित ध्यान रखा। ध्वनि पद के अर्थ के रूप में भाषा के समस्त गुण सिद्धांतों का अनुशीलन महाभाष्य में दृष्टिगत होता है। वस्तुतः पाणिनीय तंत्र को प्रतिष्ठित सम्मान दिलाने का श्रेय भी व्याकरण पतंजलि को जाता है। इस प्रकार पाणिनीय तंत्र को त्रिमुनि व्याकरण के रूप में प्रतिष्ठा प्राप्त है। इस प्रकार संस्कृत व्याकरण का योग संदर्भ में पतंजलि का पूर्ण योग महत्वपूर्ण योगदान रहा है।